बॉलिवुड इंडिस्टी में शौक की लेहर कल्स से च्छाई हुई है इर्फान खान की मृत्ती हो गई थी अब तक उनकी मृत्ती से फिल्म जगत उबर नहीं पाया था कि आज दिगज अभीनेता रिशी कपूर हम सभी को छोड़ कर चले गए ऐसे तो यह पिछले काफी समय से कैंसर से लड़ रहे थे पर मंगलवार शाम को सांस लेने की तकलीफ से के चलते इन्हें हॉस्पिटर्म ने भरती कराया गया था उस समय इनके पास इनका परिवार था फिर तबियत अचानक खराब होने के कारण इनका निधन हो गया इनके निधन की जानकारी आज सुबा अमिता बच्चन ने दी है इनके निधन के बाद कपूर परिवार में शौक का माहुल है भी परिवार के तस्दस से इनकी मौत से तूट गए है पर सबसे ज़्यादा रनवीर का पूर को दुख पहुचा है वै अपने पिता के अचानक यू जाने से दिश्टब हो गए है और उनका रोना बंद नहीं हो रहा है वै अपने पिता की मृत्ती से बहुत तूट गए है उन्हें समझ नहीं आ रहा है की वै क्या करें पर उन्हें ट्वीट कर अपनी भावनाओं को सब ये सामने रख और लिखा की आप मुझे छोड़ कर ऐसे कैसे जा सकते हैं डैड आपने मेरे बारे में एक बार भी नहीं सोचा आप मेरे डैड ही नहीं बलकि मेरे सबसे अच्छे दोस्त थे आपकी उंगली पकड़ कर ही मैंने चलना सीखा अब मैं आपके बिना कैसे चलूँगा आपको बता दें की रनवीर कपूर अपने पिता रिशी कपूर के काफी ज्यादा क्लोस थे दोनों के बीच आप बेटे जैसा नहीं बलकि दोस्त जैसा रिश्ता था और इन दोनों की जोड़ी हमें फिल्म बेशरम में भी देखने को मिली थी जिसमें दोनों ने बहुत ही अच्छी एक्टिंग की थी और अच्छा रिश्ता दिखाया था तो दोस्तों आप लोगों को रनवीर कपूर और रिश्य कपूर की यह फिल्म कैसी लगी थी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलिवुट की मसालेदार खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करना ना भूले